हाय एवरीवन, मैं हूँ Aarti और स्वागत है आपका Swad recipes में। तो आज हम बनाने वाले हैं khatta meetha और तीखा नींबू का क्रश वाला अचार। तो ये अचार की रेसिपी आप एंड तक ज़रूर देखिए और अचार की रेसिपी पसंद आने पर इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए अचार बनाना शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने nimbu ka aachar बनाने के लिए बारह नींबू ले लिए हैं और अचार बनाने के लिए हमें दाग धब्बे वाले नींबू यूज़ नहीं करना है क्योंकि उससे हमारा अचार जल्दी से ख़राब हो सकता है। अब हमें इन नींबुओं को डालना है गर्म पानी में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने कितना गर्म पानी ले लिया है। अब हमें इस गर्म पानी में हमारे नींबू डाल देने हैं। गर्म पानी में डालने से हमारे नींबू क्लीन भी हो जाते हैं और इस नींबू के छिलके में जो कड़वापन होता है वो भी थोड़ा सा निकल जाता है। अब हमें इस नींबुओं को आधे घंटे के लिए इस पानी में छोड़ देना है और आधे घंटे के बाद इन नींबुओं को हमें एक छलने में डाल देना है और उसके बाद हमें इन नींबू को एक क्लीन कपड़े से पोंछकर इन नींबू को हमें अच्छे से सुखा लेना है। ध्यान रहे नींबू के ऊपर हमें पानी नहीं रहने देना है। यहाँ पर मैंने नींबू को अच्छे से सुखा लिया है। अब हमें नींबू को कट करने के लिए एक क्लीन वाला चाकू लेना है और चाकू से इस नींबू को चार हिस्सों में कट कर लेना है और उसके बाद इस नींबू के अंदर के जो बीज होते हैं वो हमें निकलवाने हैं। ध्यान से इस नींबू के अंदर के सारे बीज हमें निकलवाने हैं क्योंकि इस नींबू के अंदर के बीज है ना वो अचार में चले गए तो हमारा अचार कड़वा हो सकता है, इसीलिए हमें ध्यान से ये सारे के सारे बीज निकलवाने हैं। और बाद में हमें इस नींबू के छोटे-छोटे पीसेस कट कर लेने हैं और सेम प्रोसीजर से हमें हमारे सारे नींबू को कट करना है। कट करने के बाद नींबू के अंदर के बीज को निकालना है और उसके बाद नींबू को छोटे पीसेस में कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने सारे नींबू कट कर लिए हैं और उनके अंदर के बीज को भी मैंने निकाल दिया है। अब हमें इस नींबू के पीसेस को डालना है ग्राइंडर में और ग्राइंडर भी हमें यहाँ पर एकदम ड्राई ही यूज़ करना है, गीला यूज़ नहीं करना है। तो इस ग्राइंडर में हमें हमारे थोड़े से नींबू के पीसेस डाल देना है और इन नींबू के पीसेस को हमें रुक रुक कर ग्राइंड करना है और इस नींबू को हमें थोड़ा सा क्रश में ही ग्राइंड कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने नींबू के पीसेस को ग्राइंड कर लिया है। आप देख सकते हो मैंने थोड़ा सा क्रश टाइप इस नींबू को ग्राइंड कर लिया है। अब क्रश को हम डालेंगे इस कढ़ाई में, पर कढ़ाई में डालने से पहले हमें इस क्रश को मेजरमेंट करने के लिए एक कप या कटोरी लेना है। यहाँ पर मैंने कप ले लिया है। तो हमारा ग्राइंड किया हुआ नींबू का क्रश हम इस कप में डालकर मेजरमेंट कर लेंगे और जो बाकी के नींबू के पीसेस थे उनको भी मैंने क्रश कर लिया है, उसको भी हम इस कप में डाल देंगे। तो यहाँ पर हमारा ये एक कप नींबू का क्रश हो गया है। तो ये क्रश हम पहले कढ़ाई में डाल देंगे।
और जो बाकी का नींबू के पीसेस बचे थे उनको भी मैंने ग्राइंड कर लिया है, तो उनको भी हम मेजरमेंट के लिए कप में डाल देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दूसरा कप भी हमारे नींबू के क्रश से भर चुका है। तो इस क्रश को भी हम डाल देंगे कढ़ाई में। और उसके बाद इस क्रश में हमें डालना है तीन नींबू का रस और उसके बाद इस नींबू के क्रश में हमें डालना है शक्कर। तो यहाँ पर हमारा ये दो कप नींबू का क्रश भर गया था, उसी कप से इस नींबू के क्रश में हमें डालना है पूरे चार कप शक्कर। और उसके बाद एक चम्मच इसमें डालना है नमक। और नमक के बाद इसमें हमें डालना है दो चम्मच कश्मीरी lalmirch powder. कश्मीरी lalmirch powder डालने से हमारे नींबू के अचार को कलर बहुत ही अच्छा आता है। और उसके बाद इन सारी चीज़ों को अब हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को अब अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमें इस नींबू के अचार को पकाकर बना लेना है। उसके लिए इस कढ़ाई को हम गैस के ऊपर रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई को गैस के ऊपर रख दिया है और गैस की फ्लेम मैंने लो रख दी है। अब हमें इस नींबू के अचार को लो फ्लेम पर पका लेना है। अगर आपको यहाँ पर nimbu ka aachar पकाकर नहीं बनाना है तो सीधा आप इस नींबू के अचार को धूप में रखकर भी बना सकते हो, पर उस अचार को बनने के लिए थोड़ा टाइम लगता है और वो अचार हम तुरंत भी नहीं खा सकते हैं। हमें उस अचार को खाने के लिए वेट करना पड़ता है। अगर आपको वेट करना नहीं है और अचार आपको तुरंत खाना है तो आप ऐसा पकाकर भी अचार बना सकते हो। अब यहाँ पर मैंने पूरे तीन मिनट तक ये अचार पका लिया है और शक्कर हमारी पूरी तरीके से अब मेल्ट भी हो चुकी है। अब हमें इस अचार को हाई टू लो फ्लेम पर पूरे आठ से दस मिनट तक पका लेना है। तो यहाँ पर मैंने इस अचार को पूरे दस मिनट तक पका लिया है और ये अचार आप देख सकते हो पहले से गाढ़ा भी हो चुका है। तो यहाँ पर हमारा ये अचार परफेक्ट पक गया है या नहीं वो चेक कर लेंगे। तो इस चम्मच को हमें इस तरीके से ऊपर कर लेना है और हमारा nimbu ka aachar थोड़ा सा ठंडा होने देना है। और ठंडा होने के बाद इस अचार को हमें इस तरीके से हाथों पर लेना है। और यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे दोनों उंगलियों में हमारे अचार की ऐसी तार बन गई है। ऐसी तार बन गई तो समझ लेना हमारा अचार अब परफेक्ट बन चुका है। और इससे ज़्यादा हमें इस नींबू के अचार को पकाना नहीं है, क्योंकि ये अचार ठंडा होने के बाद बहुत गाढ़ा हो जाता है। तो यहाँ पर हमें गैस की फ्लेम बंद कर देनी है और इस अचार को ठंडा होने के लिए हमें साइड में रख देना है।
तो यहाँ पर हमारा अचार अब ठंडा हो गया है और ये अचार ठंडा होने में मुझे पूरे दो घंटे लग चुके हैं। और दो घंटे के बाद आप देख सकते हो हमारा अचार कितना गाढ़ा हो गया है और इसका कलर भी बहुत ही प्यारा आ गया है। और ठंडा होने के बाद आप इस अचार को एक कांच या प्लास्टिक के कंटेनर में भरकर पूरे साल भर के लिए स्टोर कर सकते हो। ये अचार एक साल तक बिल्कुल भी ख़राब होता नहीं है, पर ये अचार इतना टेस्टी लगता है कि एक साल तक आपका ये नींबू का क्रश वाला अचार बचेगा ही नहीं। और इस अचार को आप उपवास में भी खा सकते हो। तो इस अचार को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको भी ये नींबू का क्रश वाला अचार बहुत ही पसंद आएगा। और अगर आपको मेरी अचार की रेसिपी आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो इस रेसिपी को लाइक कीजिए और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।